देखिए, इंडिया में जब से ओला ने अपने ola electric scooter का अनाउंसमेंट किया है, तब से इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का क्रेज़ लोगों में ज़बरदस्त देखा जा रहा है। Ola Electric ने अपने electric scooter ola S1 और ओला S1Pro 15 अगस्त को लॉन्च किए थे और तब कंपनी को एक लाख से ज़्यादा स्कूटर की बुकिंग भी मिली थी। लेकिन इन इलेक्ट्रिक scooters की बुकिंग कर चुके बहुत सारे कस्टमर्स की ओर से डिलीवरी और test drive को लेकर क्लियरिटी नहीं होने की बात सामने आई, तो Ola Electric अब नया Payment Plan लेकर आ रही है। आज के हमारे इस वीडियो में हम ओला के नए Payment Plan के बारे में बताने वाले हैं। तो स्वागत है आपका SKILLGARAGES में। तो चलिए शुरू करते हैं। डिलीवरी का इंतजार कर रहे कस्टमर्स को Ola Electric पहले अक्टूबर एंड तक इसकी डिलीवरी शुरू करने वाली थी, लेकिन अब इसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। अब कंपनी कस्टमर्स को पहले test drive का मौका देगी और इसके बाद ही फाइनल पेमेंट लेगी। कंपनी इसके बाद ही scooters की डिलीवरी करने वाली है। बड़ी खबर यह है कि Ola Electric अपने scooters की बुकिंग एक नवंबर से फिर से शुरू करने जा रही है। इसमें भी फाइनल पेमेंट और डिलीवरी में कंपनी ने कुछ बदलाव किए हैं। इसमें बुकिंग के बाद कंपनी पहले test drive का मौका देगी और फिर फाइनल पेमेंट 10 नवंबर से लेना शुरू कर सकती है। यानी जो कस्टमर 1 नवंबर से Ola Electric scooter की बुकिंग करेंगे, उन्हें 10 नवंबर से पहले test drive का मौका भी मिल सकता है। चलिए अब देखते हैं मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में ओला s1 और olas1pro को कैसे बुक करवाया जा सकता है। Ola Electric scooter के फुल रिव्यू के लिए आप आई बटन पर क्लिक करके इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों, प्राइस और फीचर के हिसाब से ओला के ये इलेक्ट्रिक scooters ज़बरदस्त हैं। साथ ही अब कंपनी ने फाइनल पेमेंट से पहले test drive का ऑप्शन भी दे दिया है, तो तैयार हो जाएं इसे बुक करने के लिए। हमारे वीडियो को Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करें। अगर आपके कोई सवाल हों तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you.